हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांजल, सभी का स्वागत करता हूं cryptovel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो जी हाँ दोस्तों, आपने थंबनेल पे बिल्कुल सही चीज़ देखी है। bitcoin के अंदर एक indicator है जिसने फिर से यहाँ पर हमें सिग्नल दे दिया है बाय करने का। जी हाँ, बाय करने का। हालांकि indicator तो बहुत सारे हैं, लेकिन ये indicator थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि कहीं ना कहीं ये indicator माइनर्स के साथ यहाँ पे जुड़ा हुआ है और जब जब इसने यहाँ पे buy signal दिया है, out of the hundred eighty to ninety percent market वहाँ से रिवर्स किया है। कौन सा indicator बात करते हैं, अपने चार्ट्स के ऊपर जाके देखते हैं और वाकई में क्या इसकी जो बाइंग जोन्स हैं जो इतने परफेक्ट हैं, क्या उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे अच्छे खासे रिटर्न्स दिए हैं। अगर ऐसा है तो इस बार जिसने इसने फिर से बाय यहाँ पे दिया है तो हो सकता है कि हमें बाय मार्केट ऊपर जाता हुआ मिल जाए। हालांकि कल फेडरल की तरफ से जो आई थी बातें उसमें थोड़ा सा मार्केट बियरिश थोड़ा यहाँ पे हुआ था, बट let's see कि यहाँ पे क्या चीज़ आती है और ये indicator कितना हमारे लिए हेल्पफुल होने वाला है। चलिए इसको चलते हैं चार्ट पर देख लेते हैं। बाकी दोस्तों, अगर आपको वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि अगर आपको ट्रेडिंग नहीं आती है, आप सीखना चाहते हो किस तरीके से ट्रेडिंग की जाती है, कैसे एंट्रीज ली जाती है, कैसे स्टॉप लॉस पुट किए जाते हैं, कैसे लॉस को मिनिमाइज यहाँ पे करा जा सकता है, तो आप यहाँ पे इसके लिए ज्वाइन कर सकते हैं मेरे इस टेक्निकल एनालिसिस कोर्स के अंदर, जिसके अंदर इन सभी चीज़ों को यहाँ पे बताया जाता है। केवल crypto के लिए नहीं बल्कि फॉरेक्स, कमोडिटी, स्टॉक यानी कि डिफरेंट डिफरेंट मार्केट के भी आपको यहाँ पे एक्सपोजर देखने को मिल जाते हैं। और इस कोर्स की अधिक जानकारी के लिए आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस email I D pixel snapshot at Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे इस Telegram I D at the rate crypto file के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कि आखिरकार ये कौन सा indicator है या फिर क्या सारी चीज़ें हैं। तो बेसिकली indicator है हैश रिबन, जिसको कि आप डायरेक्टली लगा सकते हैं। Indicator टैब में आप जाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे आप हैश रिबन, तो आपको यहाँ पर हैश रिबन का indicator देखने को मिल जाएगा, जिसपे one two seven eight eight के आसपास ऑलमोस्ट लाइक यहाँ पे हो चुके हैं। अब अगर हम लोग अभी करंट प्राइस के हिसाब से बात करें, जहाँ पे कि प्राइस थोड़ा सा नीचे की तरफ गिर रहा है, तो इसके अंदर हमें buy signal flash हो चुका है जो अराउंड अराउंड इस जोन के आसपास हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से अब ज़्यादातर चांसेस ये हैं कि मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाएगा। अब क्या इसका buy signal इतना परफेक्ट है, तो हम लोग देखते हैं कि पुराने वाले बाय सिग्नल्स में क्या हुआ था। लास्ट टाइम इसका जो buy signal था वो यहाँ पे flash किया था इस टाइम पे, जहाँ पे प्राइस था लगभग फोर्टी थाउजेंड, फोर्टी टू थाउजेंड। उसके बाद से मार्केट गया था सेवेंटी थाउजेंड के आसपास में। इसके पहले अगर buy signal की बात करें तो ये जब flash हुआ था उस टाइम पे bitcoin एक बुल मार्केट में ही था, जहाँ पे कि bitcoin के अंदर ये लगभग एटीन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड, जहाँ से bitcoin गया था आपका सिक्सटी थाउजेंड के आसपास। इसके पहले भी इसने एक बार बाय दिया था, उस टाइम भी bitcoin बुल के अंदर वापस से आ चुका था, जहाँ पे कि हम, अ, कोविड के डम के बाद रिकवरी कर रहे थे। तो यहाँ पर भी प्राइसेस एकदम साइडवेज में थे अराउंड नाइन थाउजेंड। और उसके बाद से अगर हम लोग इसको पिछले वाले तक भी काउंट करने की कोशिश करें तो मार्केट यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड तक यहाँ पे गया था। इसके अलावा बात करते हैं पुराने और इंडिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर इसने बाय दिया था, बाय का सिग्नल अराउंड सेवन थाउजेंड, वहाँ से मार्केट आपका लगभग लगभग टेन थाउजेंड तक गया। पिछली बार इसने जब बाय दिया था तो मार्केट आपका लगभग था सेवन थाउजेंड, जहाँ से मार्केट गया था आपका टेन थाउजेंड। इसके पहले अगर हम लोग बाय की बात करें तो ये हमें देखने को मिला था बॉटम के आसपास, जहाँ से मार्केट फोर्टीन गया था। और अगर आप और पुराने डेटा में जाना चाहते हो पिछली साइकिल्स के अंदर, तो यहाँ पर इसका बाय सिम्टम बहुत ज़्यादा नीचे आया था, एक्चुअली में दो बार दिया इसने, पहली बार तो यहाँ पे इसने बाई दिया था, उसके बाद क्योंकि मार्केट साइडवेज में था तो यहाँ पर तीसरी बार बाई दिया, सॉरी दूसरी बार, और यहाँ पर इसने लगभग तीसरी बार बाई दिया है, जो कि 2000 से हम सभी को पता है कि 17,000 तक प्राइस यहाँ पे गया था। चलो थोड़ा सा डेटा और देख लेते हैं पीछे का कि क्या हिसाब किताब था। तो यहाँ पे buy signal था, अच्छा खासा पंप हुआ, यहाँ पे buy signal था, यहाँ पे चलो थोड़ा सा छोटा पंप हुआ, यहाँ पे buy signal था, ऑलमोस्ट थोड़ा टॉप पे दिया था इसने, पर अगर इस लेवल तक भी देखें तो थोड़ा बहुत हमें एक मेजोरिटी देखने को मिली है। तो लगभग लगभग अगर हम बात करें तो इसकी एक्यूरेसी बड़ी अच्छी रही है। हाँ, यहाँ पे थोड़ा सा इसने गड़बड़ करी है, पर ठीक है, चलो कोई भी indicator क्योंकि परफेक्ट नहीं है, जब ह्यूमंस परफेक्ट नहीं है तो indicator को हम कैसे परफेक्ट बोल सकते हैं। तो यहाँ पर अब bitcoin के अंदर वापस से इसने flash कर दिया है। तो आपका क्या मानना है, क्या यहाँ से वापस बाय करना चाहिए, क्या वापस मार्केट जाएगा? देखो इसने कई बार छोटे पंप्स दिए, कई बार बड़े पंप्स दिए। जैसे कि आप देखो तो ये बड़ा पंप था, ये छोटा था, ये बहुत छोटा था, दो छोटे पंप्स हमें देखने को मिले। फिर इसके बाद बड़े बड़े पंप्स यहाँ पे आए, क्योंकि ऑलमोस्ट अगर हम बुल मार्केट में होते हैं और वहाँ पे बाय का सिग्नल flash करता है तो सिंपल सी बात है कि मार्केट ज़्यादा एक्सटेंड करेगा as compare to bear market. तो इन सभी चीज़ों के अकॉर्डिंग तो हमें यही देखने को मिल रहा है कि हाँ, इसने अगर buy signal flash किया है तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि मार्केट थोड़ा बहुत नीचे आ जाए, थोड़ा बहुत करेक्शन करे, लेकिन इनडायरेक्टली मार्केट के अंदर एक शॉर्ट टर्म बुलिशनेस हमें देखने को मिल सकती है, या फिर हो सकता है कि हम यहाँ से रिवर्सल करके एक नए ऑल टाइम हाई के लिए जा सकते हैं। तो ये indicator थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पास में इसने एक अच्छे रिजल्ट्स दिए और इसके बेसिस पे भी अगर कोई चीज़ों को देख रहा है तो कहीं ना कहीं उसको bitcoin के अंदर थोड़े बॉटम रेंजेस डेफिनेटली देखने को वहाँ पे मिल जाते हैं। बाकी आपका क्या कहना है आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं, और ये indicator आपको कैसा लगा इसकी भी अपडेट आप कमेंट बॉक्स में मुझसे शेयर यहाँ पे कर सकते हैं। I hope दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो को पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें ताकि वो लोग भी crypto मार्केट से अपडेटेड रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर, ताकि मेरा आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे आप पा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.